आईएस मैडम पूजा को जेल में मिली सेवादार बीबी आईपी सुविधाओं के बीच मैडम पूजा के लिए आया गद्दा मलमलदार रईसों वाली जिन्दगी जीने वाली मैडम पूजा को जेल में मिलने लगा खाना जायकेदार सामानिक कमरे में मैडम को नींद नहीं आई तो कर दिया गया स्पेशल कमरे में सिट निलंबित आईये सदिगारी पूजा सिंगल को जेल में मिल गया है दो दो सेवादार आम कैदियों से अलग पूजा सिंगल को मिल रहा है बीबी आईपी ट्रीटमेट अलग कमरे के बाद विशेज खाना भी परोसा जा रहा है मैडम की ठाली में एक तो चोरी उपर से जेल में भी बी आईपी टीटमेंट फिर मैडम को कैसे होगा उनका अपराद बोध आम जंता का पैसा खाने वाली इस भरस्ट महिला को कैसे ग्यात होगा अपना अपराद जब के लिए विशेज सुविधाओं का इंदिजाम कर दिया गया सामाने वाट में जब पूजा आसाज मसूस करने लगी तो उन्हें सामाने कमरे से हटा कर बगल की दूसरे कमरे में सिफ्ट कर दिया गया जहां उन्हें कमपणी दे रही है पूर्व विधायक निर्मला देवी इसके साथ ही दो महिला कैदी पूजा की सेवादार बन गई है हाँ जेल परसासन ने ये जरूर ध्यान रखा है कि सेवादार के रूप में रखी गई महिला कैदी की उम्र पूजा सिंगल से कापी कम हो ताकि उन महिला कैदी जो अब मैडम पूजा की सेवादार हो उनका मान सम्मान ना घटे इतना सोचने वाली जेल परसासन सिर्फ एक ही महिला के लिए इतनी महरबान क्यों है बांकी कैदियों ने जुर्म किया और पूजा सिंगल ने फिर जब से मैडम पूजा निर्मला देवी के साथ महिला वाट में सिप्ट हुई है वो पहले से थोड़ा सहज महसूस करने लगी निलंबित आये सदिकारी पूजा सिंगल वाट से बाहर निकलने से परहेज कर रही है वो पूरा समय वाट में ही बिता रही है वो सुबह जागने के बाद सबसे पहले अख़वार पढ़ना शुरू करती है फिर उन्हें उनके सेवादारों द्वारा परोसा जाता है विसेज खाना ये भी बताया जा रहा है जेल की चादर में मैडम पूजा को आने में परिसानी आ रही थी तो उनके लिए स्पेसल गद्दा आया है वहीं जेल मेनुवल के अनुसार देखें तो पुर्व महिला बिधायक के साथ महिला आयेस को रखना गलत है महिला आयेस हो या कोई अन्यधिकारी उन्हें सामाने कैदियों के साथ जेनरल वार्ट में ही रखने का प्रापधान है हलाकि अगर किसी भी कैदि को जेल में विसे सुविधा लेनी हो तो पहले उन्हें कोट को आवेदन देना पड़ता है लेकिन पूजा सिंगल के लिए कोट का आदेज भी जरूरी नहीं है पैसों की गर्मी के आगे कहा माना जाएगा जेल मैनुवल इधर पूजा सिंगल और निर्मला देवी में अच्छी दोस्ती नजर आ रही है दोनों साथ में बगान के बगल में बने रास्ते पर टालते हुए बाच्चीत करती देखी गई जिसके बाद दोनों साथ में ही अपने वाट में लॉट गई हो जाना दिल दूर जब राची में है the प्रेयास इंडिया वन अफ दे लीडिंग यूपियसे इंस्टिट्ट आइस बनने का सपना यहीं होगा साकार राची में मिलेगा बेस्ट यूपियसे कोचिंग जब प्रियास करेगा आपके लिए प्रियास तो होगा आपका सपना साकार ओप्सिनल पीपर हो या फिर ऐसे लिखने का गुर टेस्ट सीरीज के साथ बेस्ट स्टडी एंड एडवाइस देगा आपको सब्जेक्ट्स पर मजबूत पकड़ हिंदी या इंगलिश दोनों भाशाओं में होगी सिक्छासान अगर देखा हो आईएस का सपना तो प्रियास है दा बेस्ट जोएन दा बेस्ट यूपीसी कोचिंग सेंटर दा प्रियास